नमस्कार दोस्तों, आज हम देखेंगे कुछ ऐसे सामानों की चोरी जिसके चोरी होने के बारे में हम सोच भी नहीं सकते हैं। ऐसी भारी भरकम सामान की चोरी के बारे में जानेंगे जो किसी को भी अचंभे में डाल सकती है। तो देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। ब्रिज, पुल कैसे कोई चोरी कर सकता है? ऐसा हुआ रूस के खबरोस में। ये घटना दो हज़ार सात की है, जब वहां के लोहे के पुल को चोरों ने एक रात में गायब कर दिया और किसी को पता ही नहीं चला। वहां की पुलिस का कहना है कि इस पुल के लोहे के लिए चोरी की गई, पर चोरों के काम करने की स्पीड के लिए तो तारीफ बनती है। एक रात में लोहे का पुल खोला, गाड़ी में रखा और गायब। घंटी। दो हज़ार पाँच में वॉशिंगटन के टेकोमा शहर के बौद्धिस्ट मंदिर से तेरह सौ पचास किलो की एक घंटी चोरी हो गई। ये समझना थोड़ा मुश्किल है कि चोर आए और तेरह सौ पचास किलो की घंटी उड़ाकर चले गए। ये काम कोई एक आदमी ने तो नहीं किया होगा। ये चोरी कम से कम पाँच से छह लोगों ने की होगी। पर इसके एक साल बाद ये घंटी मिल गई, क्योंकि बेवकूफ़ चोर इस तेरह सौ पचास किलो की घंटी को पाँच सौ डॉलर में बेचते पकड़े गए। प्लेन। दोस्तों, क्या आप सोच सकते हो कि प्लेन को कोई चुरा सकता है? नहीं, पर यह घटना सच्ची है। ये बात है दो हज़ार तीन की, जब अंगोला के लुआंडा एयरपोर्ट से दो लोगों ने बड़े ही आराम से बोइंग सेवन टू सेवन में बैठे, उसे रनवे पर लाए और टेक ऑफ किया। इतना सब हुआ पर किसी को पता नहीं चला। और अजीब बात यह है कि उसके बाद ये प्लेन कहाँ गया उसका कुछ पता नहीं चला। इस प्लेन के बारे में आज तक कुछ पता नहीं चला। गटर के ढक्कन। जब उन्नीस सौ नब्बे में लॉस एंजलिस की सड़कों से तीन सौ गटर के ढक्कन गायब हो गए, तब पुलिस को समझ ही नहीं आया कि क्या करें और चोर को कैसे पकड़ें। हर एक गटर का ढक्कन करीबन सौ किलो से भी अधिक वजन के थे, यानी कि कुल चालीस हज़ार किलो के वजन से भी अधिक का लोहा, जिसकी अच्छी कीमत मिल सकती थी। इस चोरी का कोई सुराग नहीं मिला और वो चोर कभी नहीं पकड़े गए। पानी का जहाज़। आपने सोमालिया पायरेट्स के बारे में तो सुना होगा। ये लोग समुद्र में आए दिन डकैतियां डालते रहते हैं। ऐसा ही एक तेल से भरा जहाज़ घाना से जा रहा था। इस जहाज़ पर चालीस लाख बैरल तेल था, जिसे इन लुटेरों ने लूट लिया। दो हज़ार आठ की इस घटना के अट्ठारह महीने में तीन बार इस तरह की लूट की। इस तरह की लूट के बाद कुछ समय के बाद जहाज़ तो मिल जाते हैं, लेकिन तेल गायब होता है। इस चोरी की कीमत करोड़ों में चली जाती है। तो ये था आज का वीडियो। दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी मेहनत के बाद बना है, जिसके लिए एक लाइक तो बनता है और सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।